हाय फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप? आई होप आप सभी बहुत अच्छे से होंगे। आज मैं जिस मेडिसिन का रिव्यू करने जा रहा हूं वह एक स्टेरॉइड का टैबलेट है। रिव्यू को करूं स्टार्ट, इसके पहले करूंगा आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाले सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक आ जाएँ और आप मेरा कोई भी वीडियो को मिस ना करें। तो आइए रिव्यू को स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, टैबलेट का नाम है Omnacortil ten M G tablet. यह डिस्पर्सिबल पैटर्न में आती है। मैक्लियाइड्स फार्मास्यूटिकल्स प्राइवेट लिमिटेड के द्वारा इसे बनाया जाता है। इसके कंपोजिशन की अगर बात करें तो इसमें प्रेडनिसोलोन टेन एम जी की मात्रा में उपलब्ध होता है। फ्रेंड्स, बात करते हैं मेडिसिन के प्राइमरी यूज़ की, तो इस मेडिसिन को एलर्जिक कंडीशंस को कवर करने के लिए, सीवियर एलर्जिक रिएक्शंस को दूर करने के लिए, अस्थमा के लिए एवं अन्य इचिंग जैसे रिएक्शंस को दूर करने के लिए इस मेडिसिन का इस्तेमाल किया जाता है। अब बात करते हैं इस मेडिसिन के प्राइस की, तो लगभग यह इलेवन रुपीज़ में यानी ग्यारह रुपये में मार्केट में उपलब्ध है। अदर ब्रांड की अगर बात करें तो वाइजिलोन टेन एम जी टैबलेट यह भी डिस्पर्सिबल पैटर्न में है। यह एक रुपये छब्बीस पैसे का पर टैबलेट मार्केट में उपलब्ध है। फ्रेंड्स, जैसा मैंने पहले आपको बताया, इसके प्रमुख इस्तेमाल के रूप में severe allergic reactions, allergic conditions, asthma, rheumatic disorder, skin disorder, eye के डिसऑर्डर और नेफ्रेटिक सिंड्रोम जो किडनी से रिलेटेड होता है, इसके इस्तेमाल, इसके निपटान के लिए इस मेडिसिन का इस्तेमाल किया जाता है। अब बात करते हैं मेडिसिन के कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो फ्रेंड्स, त्वचा का पतला होना, संक्रमण का खतरा बढ़ना, हड्डियों का हल्का होना, वजन का बढ़ना, मूड में बदलाव होना, पेट में परेशानी होना, स्वभाव में बदलाव, खून में ग्लूकोज के लेवल का बढ़ जाना इत्यादि Omnacortil के कुछ प्रमुख दुष्प्रभाव हैं। फ्रेंड्स, यह एक डिस्पर्सिबल टैबलेट है, अतः इस्तेमाल करने के पहले इसे पानी में घोल लेना चाहिए, उसके बाद ही मेडिसिन का इस्तेमाल करना चाहिए। फ्रेंड्स, यह था एक छोटा सा रिव्यू टैबलेट Omnacortil के ऊपर। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, चैनल को प्रमोट करने में प्लीज़ हेल्प करें। किसी अन्य अच्छे टॉपिक के साथ फिर आप तक उपस्थित होता हूँ। तब तक के लिए गुड बाय, आपका दिन शुभ हो, जय हिंद।